नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel success Ramgarh में। दोस्तों, mecon limited रांची के द्वारा यहाँ पे जो है बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट की नोटिफिकेशन यहाँ पे निकाली गई है। ऑफिसर्स की पोस्ट है, इंजीनियर्स की पोस्ट है, एग्जीक्यूटिव की पोस्ट है और भी बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट के लिए जो है यहाँ पे रिक्वायरमेंट निकाली गई। मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट जो है आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं पूरी डिटेल्स में इसके बारे में यहाँ पे बतलाने वाला हूँ कि कौन से कैंडिडेट आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे, क्या क्वालिफिकेशंस आपको यहाँ पे ली जा रही है एंड कौन सी पोस्ट में कितने सारे सीटें यहाँ पे जो है mecon limited के द्वारा यहाँ पे निकाली गई। तो वीडियो को शुरू करने से पहले बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी कि वीडियो को आप लाइक कर दें और वीडियो थोड़ी सी भी अगर आपके लिए इन्फॉर्मेटिव लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन होगा उसको भी क्लिक करके ऑल पे प्रेस कर लें, जिससे कि कोई भी झारखंड की गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट जॉब की इन्फॉर्मेशन आएगी तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मिल जाया करेगी। तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो mecon limited के द्वारा यहाँ पे जो है निकाली गई है और ये रिक्वायरमेंट जो है आपकी प्योरली जो है कॉन्टेक्चुअल बेसिस पे यहाँ पे होने वाली है। ठीक है, यहाँ पे बात करके कि इस पोस्ट में कितने सारे सीटें यहाँ पे निकाली गई है mecon limited के द्वारा, तो आप यहाँ पे देख पा रहे कि जो एरिया रिक्वायरमेंट आपको यहाँ पे दी गई है एम आर सेक्रेटरियल के लिए, इसमें आपकी पोस्ट कोड वन यहाँ पे दी गई है और जो नेम ऑफ the post है जूनियर ऑफिसर्स के यहाँ पे पोस्ट है। इसमें टोटल एक पोस्ट है। इसमें जो आपकी क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए, तो अगर आप B A B S C in any disciplines कर रखे होंगे तो आप बिल्कुल जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं जूनियर ऑफिसर्स की पोस्ट के लिए। एंड सेकंड में आप देख पा रहे कि जो एरिया रिक्वायरमेंट आपकी दी गई है मार्केट research के लिए, इसमें जो नेम ऑफ the post है असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव की पोस्ट है, डी वाई एग्जीक्यूटिव की पोस्ट है, एग्जीक्यूटिव, ये सीनियर एग्जीक्यूटिव, ये सारे जो है यहाँ पे मार्केट research जो एरिया है इसमें जो नेम ऑफ the post दी गई है, इसमें टोटल आपके यहाँ पे जो है दो सीट यहाँ पे रखी गई है। एंड इसमें जो आपकी क्वालिफिकेशंस ली जा रही है मार्केट research के लिए, तो अगर आप सिंपली डिग्री इन इंजीनियरिंग कर रखे होंगे, साथ में दो साल की यहाँ पे एमबीए का कोर्स कर रखे होंगे तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। नहीं तो अगर आप दो साल की जो कोर्स होती है पीजीडीएम, इसमें अगर आपकी क्वालिफिकेशंस होगी तो आप मार्केट research की पोस्ट के लिए जो है आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। थर्ड में आप देख पा रहे कि जो एरिया रिक्वायरमेंट यहाँ पे दी गई है इस्पात हॉस्पिटल है, इसमें जो नेम ऑफ the post है जूनियर ऑफिसर्स जो कि हॉस्पिटल मैनेजमेंट के लिए है। एंड सेकंड में है असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट, ये ये भी जो है आपका यहाँ पे मेडिकल क्षेत्र में है। तो ये आप देख पा रहे कि इसमें दोनों में जो है एक एक सीटें यहाँ पे जो है रिक्वायरमेंट निकाली गई है जो इस्पात हॉस्पिटल है इन क्षेत्र में। इसमें जो आपकी क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए, तो अगर आप graduations in any disciplines with diploma in hospital administrations या फिर hospital management of minimum one years जो यहाँ पे ड्यूरेशंस के द्वारा यहाँ पे की जाती है, तो आप बिल्कुल जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। वहीं पे जो एडमिनिस्ट्रेशन के यहाँ पे जो एरिया दी गई है, इसमें आप देख पा रहे हो कि जो नेम ऑफ the post दी गई है जूनियर ऑफिसर्स एडमिनिस्ट्रेशन की दी गई है। इसमें भी जो है टोटल एक पोस्ट है और इसमें जो आपकी क्वालिफिकेशंस ली जा रही है तो graduation in any discipline with diploma in hotel management या फिर hospitality management of minimum one years की जो ड्यूरेशंस होती है, ये सभी कोर्सेस अगर आप कर रखे होंगे तो आप जूनियर ऑफिसर्स की पोस्ट के लिए जो है आप आवेदन कर सकते हैं। IT department जो एरिया है इसमें जो नेम ऑफ the post यहाँ पे दी गई है, यहाँ देख पा रहे कि जूनियर इंजीनियर्स जो कि IT service के लिए यहाँ पे दी गई है। इसमें टोटल आपका यहाँ पे जो है एक पोस्ट है, क्वालिफिकेशन जो है डिग्री इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या फिर कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग। अगर आप इसमें बीई बीटेक अगर आप जो है रिलेवेंट फील्ड में अगर आपकी होगी IT क्षेत्र में तो आप जूनियर इंजीनियर्स की पोस्ट के लिए जो है आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एंड जो नेक्स्ट एरिया आपको जो रिक्वायरमेंट दी गई है कॉल एंड कोक ओवन के लिए, इसमें देख पा रहे कि जो पोस्ट नेम है जूनियर इंजीनियर्स की पोस्ट है, इसमें टोटल आपका यहाँ पे जो है चार सीटें निकाली गई। तो अगर आप junior engineers coal and coke के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसमें आपकी क्वालिफिकेशंस डिग्री इन इंजीनियरिंग होनी चाहिए। तो अगर आप बीई बीटेक इंजीनियरिंग क्षेत्र में कर रखे होंगे तो आप बिल्कुल जो है इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे जो पोस्ट है जूनियर इंजीनियर प्रोटोकॉल के लिए, तो इसमें टोटल आपके जो है एक सीट है जिसमें कि qualifications graduations in any discipline आपके यहाँ पे होनी चाहिए। एंड नेक्स्ट यहाँ पे जो पोस्ट है असिस्टेंट इंजीनियर्स की पोस्ट है, इसमें भी आप देख पा रहे हो कि जो क्वालिफिकेशंस आपको यहाँ पे ली जा रही है डिग्री इन मिनरल या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इनमें से अगर आपके पास कोई भी क्वालिफिकेशंस होगा, कोई भी डिग्री, तो आप असिस्टेंट इंजीनियर की पोस्ट के लिए जो है आवेदन कर सकते हैं। इसमें टोटल आपके जो है दो सीटें निकाली गई है। नेक्स्ट में यहाँ पे देख पा रहे कि जो यहाँ पे पोस्ट है असिस्टेंट इंजीनियर्स जो कि मटेरियल हैंडलिंग की एरिया में है, इसमें आप टोटल जो है छः सीटें हैं जहाँ पे क्वालिफिकेशन जो है डिग्री इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग में होनी चाहिए असिस्टेंट इंजीनियर की पोस्ट के लिए। मार्केटिंग क्षेत्र की बात करें तो मार्केटिंग क्षेत्र में यहाँ पे जो है असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव की पोस्ट है, एग्जीक्यूटिव की जो मार्केटिंग क्षेत्र है इन सभी में पोस्ट है। तो असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव के लिए जो है चार सीटें हैं एंड एग्जीक्यूटिव के लिए जो है एक सीटें हैं, ठीक है। इसमें आपके क्वालिफिकेशन जो है दो साल की जो यहाँ पे कोर्स होती है एमबीए या फिर पीजीडीएम, तो ये सब की कोर्स अगर आप कर रखे होंगे तो आप मार्केटिंग जो एग्जीक्यूटिव यहाँ पे जो पोस्ट नेम है इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पोस्ट है जो एच आर ए डेवलप डिपार्टमेंट के जो एरिया क्षेत्र में, इसके लिए देख पा रहे कि जो यहाँ पे पोस्ट नेम है पर्सनल सेक्रेटरी की पोस्ट है। इसमें टोटल आपके यहाँ पे जो है छः सीटें निकाली गई है एंड जो इसमें क्वालिफिकेशंस आपका यहाँ पे ली जा रही है तो सिंपली आप देख पा रहे हो कि जो graduation in any discipline with certificate course minimum one years duration जो यहाँ पे होती है, लाइक यहाँ पे स्टेनोग्राफर या फिर जो सेक्रेटरियल सर्विस, ये सभी की अगर आपका कोर्स होगी और साथ में जो है आपका यहाँ पे ग्रेजुएशन किए होंगे एनी स्ट्रीम में, एनी डिसिप्लिन में, तो आप पर्सनल सेक्रेटरी जो एचआर डिपार्टमेंट है इसके लिए आप जो है आवेदन कर सकते हैं। इसमें टोटल छः सीटें यहाँ पे बनाई गई है। नेक्स्ट जो आपका एरिया दी गई है सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन की है, इसमें जो नेम ऑफ द पोस्ट है डीवाई ऑफिसर्स की पोस्ट है, ठीक है। इसमें टोटल आपका यहाँ पे जो है चार सीटें हैं एंड आप नीचे में देख पा रहे कि जो इन्वायरमेंट इंजीनियरिंग के यहाँ पे जो एरिया दी गई है इसमें डीवाई ऑफिसर्स जिसमें कि केमिस्ट के लिए दी गई है, इसमें भी आपका यहाँ पे जो है टोटल आपका तीन सीटें हैं। एंड सिविल के लिए देख पा रहे हो कि जो आपका जूनियर इंजीनियर जूनियर इंजीनियर या फिर असिस्टेंट इंजीनियर, ये सब सारी जो सिविल के लिए दो एरिया आपको दी गई है। इन सभी में जो है जूनियर इंजीनियर्स के लिए जो सिविल में एट सीटें हैं, यहाँ पे जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए एक सीटें हैं, असिस्टेंट इंजीनियर में जो है सिविल के लिए पाँच सीटें हैं एंड डीवाई इंजीनियर सिविल के लिए यहाँ पे जो है सात सीटें हैं। इन सभी में आपकी क्वालिफिकेशन जो रखी गई है, तो अगर आप डिग्री या फिर डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग में अगर आप कर रखे होंगे तो आप बिल्कुल जो है जो सिविल एरिया में यहाँ पे रिक्वायरमेंट निकाली गई इन सभी पोस्ट के लिए, तो आप इसमें आप आवेदन कर सकते हैं। जो क्लैरिफिकेशंस ऑफ रिलेवेंट ब्रांचेज जो आपका यहाँ पे रखी गई है जो कि पोस्ट के अनुसार, तो आप देख पा रहे हैं कि जो नेम ऑफ the post आपको दी गई है, लाइक यहाँ पे असिस्टेंट इंजीनियर्स, तो इनमें रिलेवेंट ब्रांचेज यहाँ पे देख पा रहे कि मिनरल या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग जो है यहाँ पे रिलेवेंट ब्रांच रखी गई है। एंड नॉट एलिजिबल ब्रांचेज जो आपका यहाँ पे शो कर रही है, एनी अदर ब्रांचेज और any combination with relevant branch shall not be consider, तो यहाँ पे जो है इनको यहाँ पे माना नहीं जाएगा। असिस्टेंट इंजीनियर एमएच के लिए देख पा रहे कि जो रिलेवेंट ब्रांच आपकी होनी चाहिए, तो अगर आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग, प्रोडक्शन इंजीनियरिंग या फिर टेक्नोलॉजी, इन सभी में आपका रिलेवेंट ब्रांचेज होगी तो आप असिस्टेंट इंजीनियर जो एमएच पोस्ट है इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे जूनियर इंजीनियर जो आईटी सर्विस के लिए जो नेम ऑफ द पोस्ट यहाँ पे दी गई है, इसमें जो आप देख पा रहे कि जो रिलेवेंट ब्रांचेज आपको यहाँ पे दी गई है, तो अगर आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या फिर कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग, इन सभी में अगर आपकी क्वालिफिकेशंस होगी तो आप जूनियर इंजीनियर्स जो आईटी क्षेत्र की यहाँ पे रिक्वायरमेंट है इसमें आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। और वहीं पे एज की क्राइटेरिया की बात करें तो जो एज की क्राइटेरिया आपको रखी गई है, तो यहाँ पे पोस्ट के अनुसार यहाँ पे जो है एज की क्राइटेरिया आपको रखी गई है। लाइक यहाँ पे ऑफिसर्स ग्रेड में अप्लाई करते हैं तो इसके लिए मैक्सिमम जो है थर्टी एट ईयर्स आपको मैक्सिमम एज यहाँ पे रखी गई है। एंड यहाँ पे अगर आप जूनियर इंजीनियर्स के लिए अप्लाई करते हैं तो इसके लिए जो है थर्टी ईयर्स आपको मैक्सिमम एज यहाँ पे रखी गई है। एंड असिस्टेंट इंजीनियर्स के लिए यहाँ पे जो है थर्टी फोर ईयर्स आपका मैक्सिमम एज यहाँ पे रखी गई है। तो आप जिस भी पोस्ट से अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके अनुसार जो है आप इसमें एज की क्राइटेरिया देख करके भी जो है आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पे बेसिक पे स्केल की बात करें तो जो रिम्यूनरेशंस आपको यहाँ पे दी जाएगी, तो जो कैंडिडेट यहाँ पे अगर आप ऑफिसर्स में सिलेक्टेड होते हैं डी वाई जो केमिस्ट ऑफिसर्स है इसके लिए, तो उन सभी को यहाँ पे बयालीस हज़ार आपको पर मंथ सैलरी यहाँ पे जो है दी जाएगी। एंड जो लोग जूनियर इंजीनियर सिविल पोस्ट में आप यहाँ पे सिलेक्टेड होते हैं उनको जो है छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपको पर मंथ सैलरी यहाँ पे जो है आपको दी जाएगी। एंड असिस्टेंट इंजीनियर्स में अगर आप सिलेक्टेड होते हैं तो उनको जो है सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपको पर मंथ सैलरी यहाँ पे दी जाएगी। बात करते हैं कि जो एक्सपीरियंस एंड जो पोस्ट क्वालिफिकेशंस के अनुसार यहाँ पे रखी गई है पोस्ट के अनुसार, तो आप जिस भी पोस्ट में अप्लाई करते हैं तो उसके अनुसार जो है डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट में जो है अलग अलग एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे रखी गई है। लाइक अगर आप यहाँ पे जूनियर इंजीनियर जो सिविल इंजीनियर्स की पोस्ट है इसमें अप्लाई करते हैं तो इसमें आपका कोई भी यहाँ पे जो है एक्सपीरियंस नहीं ली जा रही है, फ्रेशर्स जो है आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पे अगर आप जूनियर इंजीनियर्स फॉर सिविल के लिए अप्लाई करते हैं तो इसमें मिनिमम जो है आपको वन ईयर्स के जो है फायर प्रोटेक्शन सिस्टम में जो है आपके यहाँ पे एक्सपीरियंस होनी चाहिए। असिस्टेंट इंजीनियर्स में जो है आपकी मिनिमम फोर इयर्स की यहाँ पे एक्सपीरियंस होनी चाहिए। डी वाई इंजीनियर्स के लिए यहाँ पे फाइव इयर्स के यहाँ पे जो है आपको रिलेवेंट फील्ड में एक्सपीरियंस होनी चाहिए। वहीं पे जो पर्सनल सेक्रेटरी है इसके लिए यहाँ पे मिनिमम जो है दो साल की यहाँ पे जो है एक्सपीरियंस होनी चाहिए। और ऑफिसर्स ग्रेड में अगर आप अप्लाई करते हैं तो ऑफिसर्स ग्रेड में जो है मिनिमम एट ईयर्स की जो है आपकी एक्सपीरियंस यहाँ पे जो है ली जा रही है। तो आप जिस भी पोस्ट में अप्लाई करते हैं तो उसके अनुसार जो है आप इसमें एक्सपीरियंस भी देख करके जो है आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ओनली जो यहाँ पे सिविल एरिया दी गई है, जो असिस्ट जो सिविल जो जूनियर इंजीनियर्स की पोस्ट है उसमें जो है आपका फ्रेशर्स कैंडिडेट जो है आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जितने भी सारे यहाँ पे जो पोस्ट निकाले गए इन सभी में मिनिमम वन ईयर्स या फिर टू ईयर्स थ्री ईयर्स इन सभी की जो है एक्सपीरियंस यहाँ पे रखी गई है। तो जो भी आपके अकॉर्डिंग यहाँ पे सूटेबल पोस्ट होगी तो उसके अंतर्गत जो है आप इसमें देख करके अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप अपर एज में आरक्षण लेना चाहते हैं, जो गवर्नमेंट रूल के अनुसार कैटेगरी के अनुसार यहाँ पे अपर एज में आरक्षण दी जाती है, तो ओबीसी की कैटेगरी के लिए यहाँ पे तीन साल का जो है आपको अपर एज में आरक्षण दी जाएगी। एससी एसटी की कैंडिडेट के लिए यहाँ पे जो है फाइव ईयर्स की यहाँ पे जो है अपर एज में आरक्षण दी जाएगी। एंड जो लोग पीडब्ल्यूडी होंगे तो आप पीडब्ल्यूडी भी यहाँ पे जो है इनको आरक्षण दी जाती है। तो यहाँ से जो है कैटेगरी के अनुसार जो है आप इसमें देख करके आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो जो अप्लीकेशन फ़ी आपको यहाँ पे ली जा रही है तो आप कौन से कैटेगरी से होंगे तो उसके अनुसार जो आपको यहाँ पे अप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे बनाई गई है। तो यूआर और ओबीसी की कैंडिडेट के लिए यहाँ पे जो है फाइव हंड्रेड आपको अप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे ली जाएगी। एंड जो लोग एस सी एस टी या फिर P W D ex serviceman की कैटेगरी के कैंडिडेट होंगे उन सारे कैंडिडेट को यहाँ पे जो है कोई भी एप्लीकेशन फी यहाँ पे नहीं ली जाएगी। सिलेक्शन की जो प्रोसेस यहाँ पे होने वाली है ओनली जो है आपको पर्सनल इंटरव्यू के माध्यम से जो है आपको सिलेक्शन होने वाली है। तो इसमें ना ही आपको जो है किसी प्रकार की रिटर्न टेस्ट ली जाएगी, ओनली जो पर्सनल इंटरव्यू होती है इसके माध्यम से जो है आपको यहाँ पे सिलेक्शन होने वाली है। प्लेस ऑफ पोस्टिंग जो आपको यहाँ पे बतलाई गई है तो एनी प्रोजेक्ट जो mecon limited के कोई भी जो प्रोजेक्ट होगी यहाँ पे लोकेशंस यहाँ पे भारत में कहीं भी जो इसकी प्रोजेक्ट होगी उन सभी में जो है आपको रिक्वायरमेंट के अनुसार यहाँ पे जो है पोस्टिंग की जाएगी। ठीक है, अप्लाई कैसे करनी है तो अप्लाई करने के लिए सबसे फर्स्ट जो इसकी Official Website आपको यहाँ पे शो कर रही है इसमें आप क्लिक कीजिएगा। इसको आप ओपन करते ही आपका करियर का ऑप्शन जो आपको वहाँ पे ओपन हो जाएगी। करियर का जो पेज होगा उसमें आप क्लिक कीजिएगा तो करियर अपॉर्चुनिटीज़ का यहाँ पे जो है आपको टैब ऑप्शन हो जाएगी, उसमें आप क्लिक कीजिएगा तो क्लिक here to apply का ऑप्शन आपको यहाँ पे शो करेंगे। Then आप सारे डिटेल्स जो है आपको स्टेप टू स्टेप आप भरते जाइए, then इस माध्यम से जो है आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, क्या क्या कितने केबी का आपको फ़ोटो यहाँ पे जो है इसमें अपलोड करनी है सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मेंशन की गई है। तो जैसे ही इसका जो है अप्लाई करने की डेट यहाँ पे आती है, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो बना के जो है इसको आपको प्रोवाइड कर। तो दोस्तों इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है 18 अगस्त को ही यहाँ पे जो है यहाँ रिलीज़ कर दी गई है, लेकिन इस फॉर्म को भरने की स्टार्टिंग डेट या फिर इस फॉर्म को भरने की लास्ट डेट अभी तक जो है इसकी जो Official Website है इसमें यहाँ पे जो है अपलोड नहीं की गई है, ठीक है। तो जैसे ही इसका ऑनलाइन फॉर्म भरने की स्टार्टिंग डेट यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है या फिर इस फॉर्म को भरने की जो क्लोजिंग डेट है ये इसकी जो Official Website पे यहाँ पे अपलोड होती है, तो मैं आपको इसका अनदर वीडियो बना के जो है आपको अवेलेबल करवा दूंगा, ठीक है।